हेलो फ्रेंड्स, वेलकम तो माई यूटूब चैनल और आज के इस वीडियो में हम आपको एकाशिया सिल्की सॉफ्ट फुट केयर ओट्मेंट क्रीम के बारे में बताएंगे तो चलिए स्टार्ट करते हैं कि 20 ग्राम का क्रीम आपको 52 रुपीज में मिल जाएगा इजली आप किसी भी कास्मेटिक के सॉफ पे आप जाकर ले सकते हैं अब बात करते हैं इसके यूज की कि इसका इस्तेमाल हम कहां कहां पे कर सकते हैं तो यहां पे देखिए आप ये दिया हुआ है अगर आपको जैसे की फिंगर्स के बीच में इंफेक्शन हुआ है तो वहाँ पर आप इसका इस्तिमाल कर सकते हैं आपकी एडिया अगर फटी है या ड्राइं है तो वहाँ पर भी आप इसका क्रीम का इस्तिमाल कर सकते हैं और हैंड के ड्राइनेस या नी या इल्वो के जो ड्राइनेस हो जाती है वहाँ पर आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं इससे ये फाइदा हुगा कि आप जहां पर बे इस्तेमाल करेंगे वो इस्कीन वहाँ के सॉफ्ट हो जाएगी और ये बहुत ही जादा असरदार क्रीम है तो अगर आपको ऐसी कोई भी समस्या है तो आप स्क्रीम का इस्तेमाल जरूर करें यहाँ पर देखिए कस्टमर के डिटेल्स भी दिया हुआ है कस्टमर के मोबाइल लंबर भी दिया है तो अगर आपको कोई भी इससे फिट बैक या कुछ भी देना है तो आप यहाँ पर कॉन्टैक कर सकते हैं और यह देखिए मैनुफैक्ट्रिंग डेट और एक्स्पारी डेट भी यहाँ पर लिखा हुआ है तो आप इसे देख कर ही ले और यह किरिम जादा महंगी भी नहीं है 20 ग्राम आपको 52 रुपीज में मिल जाएगी और यह कौन-कौन सा कंटेंट इसमें यूज किया गया है तो यहाँ पर यह दिया हुआ है कि कौन-कौन से इंग्रिडियंट्स मिलाकर इसे बनाया गया है या सथ भस्मा, तंकन, आमला, सुद, घंधक, सोरिया, रो, वुस्ता, सत, पुदीना, बेस यह सब चीजे आयरवेदिक यह मेडिसीन है तो आयरवेदिक की जो को मिलाकर इसे बनाया गया है अब हम इसको ओपन करके दिखाते हैं अब इसके अंदर का यह देखिए अगर आपको इसके अंदर यह दिया हुआ है सारी चीजे बिलकुल डिटेल में दी हुई है कि कैसे आपको इस्तेमाल करना है कैसे यह आपके लिए उपयोगी होगा तो मैं इसको दिखा देती हूँ अच्छे से अब यह देखिए यह इसके अंदर दिया हुआ है यह जिसके हम पढ़कर इसको कैसे इस्तेमाल करना है और क्या चीजे करनी है तो वो मैं बता देती हूँ यहां पर यह देखिए लिखा हुआ है सिलके अंद सौफ एक ऐसा एंटमेंट है जो फटी एडियों और अंगलियों के बीच खारवो में अपने एंटिसेप्टिक एंड एंटिफंगल प्रभाव से बहुत तेजी से अराम पहुचाता है इसका नियमित परियोग पैर तथा हातों की रुचता यानि ड्राइनेस दूर कर उन्हें कोमल तथा मुलायम सिलक एंड सौफ बनाता है अब इसका प्रियोग करने की विधी क्या है तो फटी एडियों के लिए पैर को गुनगुने पानी यों सौम साबुन से अच्छी प्रकार से धो कर एक तॉलिये से सुखा कर प्रभावित भाग पर सिलकी सौफ मल कर लगाए यानि कि इस क्रीम को लेकर पहले आपको अच्छे से साफ कर लेना है पैर को गुनगुने पानी से और साबुन से और उसके बाद ये क्रीम अच्छे से तॉलिये से सुखा कर उसके बाद इस क्रीम को उस जगह पर लगाना है जहां पर ड्राइने से या फिर एडिया आपकी पटी हुई है तो वहाँ पर लगा लेंगे यह प्रक्रिया दिन में दो बार यह रात को सोती समय अपना है धूल मिट्टी यह सुस्क हवा से बचा कर रखें जुराब पहने यानि मोजे पहने इससे आराम जल्दी मिल जाएगा इससे आपको अराम मिलेगा अब यह देखे खा करके साफ करके लगाए खारू का पानी में भीग्ने से बचाए हाथ यो पैरों के रुक्षिता के लिए जो ड्राइनस से उसके लिए सुभर नहाने के बाद यहू रात को सुणे से पहले इस सिल्की अंशोक इससे आपको मसा지 कर लेना है इस क्रीम से यह देखिए यहाँ प मेरलो आप पढ़ सकते हैं यह मैं इसका भी दिखा देती मैई अब हम देख लेते हैं कि क्रीम कैसा देखता हैं मारा तो हम इसको करेंगे कि यह क्रीम है है अभा मिस्कु debt आलो कलर का यह ऐसा देखता है और यह एक जैली पेट्रोलियम जैली जैली जैसा ही प्रॉप जमा हुआ है और लेकिन यहां तो आपकी जहां पर एडिया फटी है या रव फाथ है तो वहां पर इसका इस्तेमाल करिए और आपको लाव मिलेगा ऐसे ही नएने प्रोडर्स के रिव्यू के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजे लाइक और कमेंट करके बताए कि आपको हमारा वीडियो कैसा लगा और इस दवा से अगर आपको लाव मिलता है तो कमेंट करके हमें जरूर बताएगा